So hello guys, welcome back to my channel. तो कैसे आप सब लोग, मैं हूं रोहित और स्वागत है एक और नए व्लॉग में। सो भाई यार अभी मैं जाने वाला हूं FRI, तो वहाँ के बारे में बताऊंगा मैं आपको। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो इसलिए व्लॉग को एंड तक देखना। जो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना एंड वीडियो कर देना लाइक। तो सीधा चलते हैं हम FRI।
तो देहरादून में घंटाघर से लगभग 6 किलोमीटर आगे है FRI। तो यह है प्रेमनगर सेलाकुई वाली रोड पे। तो यहाँ पे आप अपने प्राइवेट व्हीकल से भी जा सकते हो, बस से भी जा सकते हो और ऑटो और विक्रम से भी जा सकते हो। तो घंटाघर से मात्र 10 रुपये में आप FRI तक जा सकते हो। तो यहाँ पहुँचते ही आपको लेना होगा टिकट, कि जिसका कि पर हेड है 10 रुपीज़, और अगर आप अपना प्राइवेट व्हीकल अंदर ले जाते हो तो उसका है 20 रुपीज़। तो इस गेट से लगभग 2 किलोमीटर अंदर है मेन बिल्डिंग, जहाँ पे आप अपने प्राइवेट व्हीकल से भी जा सकते हो और आप वॉक करके भी जा सकते हो।
तो FRI को और भी खास बना देती है सामने की लोकेशन। आप जितनी दूर तक नज़र मारोगे उतनी दूर तक आपको ग्रीनरी दिखेगी। तो इसी सुंदरता के कारण ये पूरी दुनिया भर में प्रसिद्ध है। आप सामने देख सकते हैं ग्राउंड, और ये है FRI main building की राइट साइड। और ये सामने देख रहे होंगे आप ऊंचे ऊंचे पेड़ रोड के दोनों साइड। तो ये यहाँ की खूबसूरती को और भी बढ़ावा देता है। तो सामने की बिल्डिंग को देख के आपको यहाँ की खूबसूरती का अंदाज़ा लग चुका होगा। तो अब चलते हैं अंदर, पहले गाड़ी पार्क करते हैं। तो अंदर पार्किंग की कोई लोड नहीं है और बहुत सारा पार्किंग स्पेस है यहाँ पे। फाइनली हम पहुँच चुके हैं और अब दिखाते हैं आपको यहाँ की ब्यूटी और यहाँ के बारे में अब मैं आपको बताता हूँ कि क्यों फेमस है ये FRI। बहुत सारे लोगों ने सुना होगा। बाकी देखो यहाँ पे हमने गाड़ी पार्क कर ली है, सब चलते हैं। और यहाँ पे जो साफ़ सफाई रहती है ना, मतलब बहुत अलग लेवल की। सो मैं भी फर्स्ट टाइम जा रहा हूँ यहाँ पे, तो बस मैंने बाहर से देखा था और वीडियोज़ में देखा था काफ़ी।
तो दोस्तों अब चलते हैं इन पैचेस से अंदर और बताते हैं आपको कि क्यों FRI इतना फेमस है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, FRI का पूरा नाम है forest research institute, और ये इसलिए फेमस है क्योंकि यहाँ का आर्किटेक्ट और एलिवेशन इतना अच्छा है कि यहाँ कई बॉलीवुड मूवीज़ की शूटिंग हुई है। जैसे कि आपने देखा होगा student of the year first and second part भी यहीं शूट हुआ है, और कई फेमस पंजाबी सॉन्ग की शूटिंग भी यहाँ पे हुई है। और मेन कारण है इसका फेमस होना हुआ है स्टूडेंट ऑफ the year. तो इस मूवी ने इसको पूरे इंडिया में फैला दिया था और पूरा इंडिया इसी मूवी से इसको जानने लग गया था। तो दोस्तों यहाँ की एक और ख़ास बात है कि FRI पूरी दुनिया में मात्र एक सबसे बड़ी बिल्डिंग है जिसका structure Greco Roman and colonial style of architecture से बना है। तो कॉरिडोर के सामने हर एक आर्क और पिलर को ऐसे बनाया गया है मानो कि सामने से मिरर रख दिया हो। तो इन्हीं सब चीज़ों के लिए FRI Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज करा चुका है। और यहाँ पे एक और ख़ास बात है कि यहाँ के हर एक कॉरिडोर के सामने एक ग्राउंड है जहाँ पे आप बैठ के मज़े ले सकते हो, फ़ोटोज़ क्लिक करवा सकते हो और इस बिल्डिंग को निहार सकते हो और यहाँ की खूबसूरती को जान सकते हो। तो यहाँ की मेन बिल्डिंग के सामने एक ग्राउंड है, तो जहाँ तक आपकी नज़र जाएगी आपको बस ग्रीनरी दिखेगी। तो बहुत ही सुंदर ये ग्राउंड है। तो गाइज़ ये है FRI का फ्रंट व्यू और इसको बहुत ही अच्छी तरीके से सामने से सजाया गया है और इसके ठीक सामने ग्राउंड है, तो उस ग्राउंड को भी ऐसे डेकोरेट किया गया है, मतलब देखने में इतना खूबसूरत लगता है और मन करता है कि इस ग्राउंड के अंदर जाऊं और यहाँ पे लेट जाऊं।
तो मेन बिल्डिंग के ठीक लेफ्ट साइड में आपको देखने को मिलेगा फुटबॉल और वॉलीबॉल का ग्राउंड, और साथ ही साथ छोटे पौधे जिनकी की बहुत अच्छी तरीके से कटिंग करी गई है। तो इसी खूबसूरती के कारण लोग यहाँ पे आना पसंद करते हैं, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं आप सामने घास के हरे मैदान है, ये सामने सुंदर बिल्डिंग है और यहाँ पे बहुत सारी म्यूजियम भी है। तो ये अपने म्यूजियम के लिए भी काफ़ी फेमस है।
तो FRI की स्थापना करी थी 1906 में अंग्रेज़ों ने। तो ये ज़्यादा अपने म्यूज़ियम के लिए फेमस है और उस म्यूज़ियम में जाने के लिए आपको अलग से टिकट देने पड़ते हैं, मतलब अंदर घुसने के लिए भी आपको पैसे देने होंगे और उसके बाद अगर आपको इन म्यूज़ियम में जाना है तो उसके अलग पैसे आपको पे करने पड़ेंगे। और हम तो नहीं गए भाई अंदर। सो अब चलते हैं हम इसकी बैक साइड में और दिखाते हैं आपको इसकी बैक साइड। तो ये है FRI की बैक साइड, और बैक साइड आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से डेकोरेट की गई है। तो बैक साइड में ही है पार्किंग एरिया, और पार्किंग एरिया काफ़ी बड़ा है जिसमें कि आप अपनी गाड़ी खड़ी कर सकते हो और बहुत बड़ा स्पेस है यहाँ पे।
भाई यार आपको पता चल गया FRI की हिस्ट्री क्या है। और अब चलते हैं घर की तरफ। ये देखो गाइस क्या खतरनाक है यार। ये है FRI, तो ये है प्रेमनगर वाली रोड पे, और यहाँ से जाते हैं आगे प्रेमनगर के लिए और यहाँ से आगे घंटाघर के लिए।
तो गाइस फाइनली हम घर आ चुके हैं FRI से। तो आपने देखा यार कितना बड़ा स्पेस है वहाँ पे और बहुत मज़ा आएगा। तो एक बार आप ज़रूर जाना अपने फैमिली के साथ या अपने फ्रेंड लोगों के साथ, तो बहुत मज़ा आ जाएगा। तो अंदर कैंपस में जाने के चार्जेस हैं वो है 10 रुपीज़ पर हेड, और अगर आपको अपनी बाइक या कार वगैरह ले जाना तो उसका 20 रुपये एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा आपको। तो अगर आप म्यूज़ियम में जाना चाहते हैं तो आपको अलग पे करना पड़ेगा उसको अंदर। सो हम तो नहीं गए भाई अंदर। और आज की वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। होप करते हैं आपको आज की वीडियो अच्छी लगी। अच्छी लगे तो लाइक करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को। मिलते हैं किसी ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।